अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. कैसे हैं सब? आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही प्यारा सा baby frock. इसकी मुकम्मल कटिंग और stitching आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। यहाँ पर देखिए, मैंने जो बटन पट्टी है वो आगे की तरफ बनाई है और उसके ऊपर हमने फैब्रिक बटन लगाए हुए हैं और साथ में ये देखें फ्रिल वाला ये नेक डिज़ाइन है और यहाँ पर हमने बेल्ट भी लगाया हुआ है। और ये फ़्रॉक मैं तकरीबन एक से दो साल की बच्ची का रेडी कर रही हूँ। ठीक है जी, यहाँ पर ये मेरे पास जो फैब्रिक है तकरीबन सवा मीटर है। ठीक है, इसका अर्ज़ भी बड़ा है। तो फ़्रॉक की जो लेंथ है वो मुझे 18 इंचेस से 19 इंचेस बनानी है और उसकी जो हमारी बॉडी है वो मुझे 8 टू 9 इंचेस लेनी है। तो उस हिसाब से मैं फैब्रिक की कटिंग करूँगी। यहाँ पर देखिए, हम एक साइड से जो है वो कपड़ा बॉडी के लिए उतारेंगे। तो यहाँ पर तकरीबन नाइन इंचेस लंबी मैंने योक का साइज़ रखना है और इसकी जो बस साइज़ है वो तकरीबन 11 से 12 इंच के दरमियान होना चाहिए। या आपका बेबी हेल्दी है तो आप 13 इंचेस की इसकी जो बस साइज़ है वो रख सकती हैं। ठीक है, ये डबल मैं यहाँ पर उतार रही हूँ फ्रंट और बैक का योक। ये देखिए इस तरह से अलग कर लिया है हमने और सेंटर से भी इसको हम अलग कर लेंगे। इसको आयरन करके अच्छे से हमने फ़ोल्ड कर लिया है। ये देखें, ये फोर फोल्डेड फैब्रिक है मेरे पास। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। इसका जो क्रॉस बैक है, जो तीरा है, वो पाँच इंच पर मैं निशान लगाऊंगी और इतना ही हम कंधे का निशान लगाएंगे और यहाँ से हमने गुलाई डाल देनी है। बस साइज़ बारह इंच ले रही हूँ तो छः पर निशान लगाऊंगी। जो इसका तीरा है वो मुझे नौ इंच चाहिए, इसलिए मैंने पाँच इंच पर जो है वो इसका निशान लगाया है। थोड़ी सी यहाँ से भी हमने गुलाई दी है और हल्की सी कटिंग हम यहाँ पर फिटिंग की भी कर देंगे। फ्रंट की जो है वो इजाफी कटिंग करूँगी मैं। यहाँ पर देखें, हमने फ्रंट और बैक की कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर जो है वो हम नेक लाइन की कटिंग करेंगे। मैं डेढ़ इंच चौड़ा फ़िलहाल नेक ले रही हूँ और तकरीबन डेढ़ इंच ही जो है वो इसकी गहराई रख रही हूँ। और अब ये बैक की कटिंग हो चुकी है और फ्रंट का नेक मज़ीद मैं जो है वो कटिंग करूँगी। पहले मैं नीचे से जो है वो दो इंच पर निशान लगाऊंगी, ये देखें, और टोटल जो है चौड़ाई जो है वो थ्री इंच में लेकर और यहाँ पर एक इस तरह से निशान लगाऊंगी और यहाँ से ये देखें हमने गुलाई कर देनी है और ये पार्ट हमने कटिंग करके निकाल देना है। ठीक है, नीचे से दो इंच इसलिए मैंने छोड़ा है ताकि जो फ्रिल हम लगाएं तो वो सेट बैठ जाए। ठीक है, ये पार्ट मैं यहाँ से निकाल दूंगी और ये जो पीस हमने है कटिंग किया ये हमने संभाल के रखना है। ठीक है, अब ये हमारा रेफरेंस जो है वो गुलाई में कट चुका है। इसके मुताबिक ही हमने जो है वो अब अलहदा कपड़े पर गोल योक कटिंग करनी है। ठीक है, ये देखें, अच्छे से पहले फैब्रिक को हमने आयरन कर लेना है।
आयरन करने के बाद इसको ये देखें डबल मैंने कर लिया है और इसके ऊपर ये जो हमने अंदर से निकाला है गोल पीस उसको हमने रखना है। ये देखें तकरीबन हमें एक इंच ही चौड़ाई चौड़ाई में लेना है कपड़ा और एक इंच ही जो है वो लंबाई में हमें कपड़ा लेना है और उस फिर उसके मुताबिक हमने कटिंग कर देनी है गुलाई में, ठीक है। ये देखें इस तरह से, क्योंकि सिलाई में जब ये योक दोबारा जुड़ेगी तो फिर वो कपड़ा पूरा हो जाएगा, ठीक है। सेंटर से आयरन करके हमने क्रीज ये देखें बिठा ली है, ठीक है जी। ये देखें अब यहाँ पर मैंने जो घेर का कपड़ा 11 इंचेस लंबा लिया है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 21 इंच ली है। डबल फोल्ड ये हमारा फ्रंट और बैक का घेर का कपड़ा है, आप चौड़ाई अपने हिसाब से ले लें, लेकिन ज़्यादा भी जो है वो घेर वाला फ़्रॉक अच्छा नहीं लगता, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये तमाम जो पीसेस हैं पूरे हो गए हैं। अब मैं स्लीव्स के लिए पाँच इंच लंबा और अठारह इंच चौड़ी मैंने ये दो पट्टियाँ ली हैं और यहाँ पर ये देखें बिल्कुल हाफ़ इंच का तकरीबन कपड़ा छोड़ते हुए ना बाकी की हमने कंधे की कटिंग करनी है तो फूल बाजू जो है वो ज़्यादा अच्छे फिटिंग वाले बनते हैं, ठीक है। जितना यहाँ से गहराई होगी फूल बाजू उतना ही ज़्यादा खिला हुआ बनेगा। अब यहाँ पर तकरीबन साढ़े तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है मैंने, इसको डबल फोल्ड करके हमने फ्रिल निकालनी है और एक पट्टी मैंने दो इंच चौड़ी ली है, ये हमने गले में जो लगानी है फ्रिल उसमें हमें काम आएगी, ठीक है। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं अभी मैंने कटिंग करके सेपरेट कर ली हैं। अब इसकी सिलाई की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं स्लीव्स में चुन डाल रही हूँ हाथ की मदद से ही, आप धागे वाली भी डाल सकती हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये देखें हम मैंने डबल फोल्ड करके अंदाज़ा कर लिया है कि बच्चे की बाजू गुजर जाएगी। अब एक पट्टी ली है मैंने, डबल फोल्ड कर लिया है और उसको मैं यहाँ पर स्टिच करके मगज़ी निकाल लूँगी, ठीक है। ये देखें मैंने राइट साइड पर रखा है पट्टी को, डबल फोल्ड की हम मगज़ी निकाल रहे हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो ज़रा फास्ट लग रही है तो आप वीडियो के साइड पर जो सेटिंग का ऑप्शन होता है वहाँ से इस वीडियो की जो स्पीड है उसको कम करके आप अच्छे से वीडियो को देख सकती हैं, ठीक है। यहाँ पर ये देखें मैंने डबल फोल्ड पट्टी की ही मगज़ी यहाँ पर निकाली है। उसके बाद हम यहाँ पर जो है ऊपर की साइड पर चुनटें डालेंगे, ठीक है। ये देखें तीन तीन इंच का जो है वो हमने बाजू का कपड़ा छोड़ दिया है और उसके बाद हमने ये हाथ से ही चुनट डालनी शुरू की है। तो देखें ये कंधे के बराबर तकरीबन आ जाएगा। ये देखें ये फूल बाजू कितना खूबसूरती से रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हमने जो तीन इंच चौड़ी पट्टी ली थी फ्रिल के लिए वो उसमें मैं हाथ की मदद से ही जो है चुनटें डाल रही हूँ। और ये देखें मैं मशीन के पैर के पीछे उंगली दबा कर रख रही हूँ और फिर आगे से चुनट डाल रही हूँ। इससे चुनट जो है बहुत ही प्यारी सी बनती है, जैसे रेडीमेड फ़्रॉकों पर आप देखते हैं चुनट गहरी सी चुनट होती है।
कम कपड़े में गहरी चुनट इस तरह से डालते हैं, ठीक है। अब ये चुनट जो है वो हमने देखें, ये फ्रिल जो हमने रेडी की है ये हमने उस गुलाई वाले पीस में जो है वो जोड़नी शुरू की है। फ्रंट साइड पर रखकर हम ये जोड़ रहे हैं। जहाँ जहाँ गुलाई आती है वहाँ पर हम चुन गहरी कर देते हैं, ठीक है। वहाँ पर हमें गहरी करनी चाहिए फ्रिल को, ताकि वहाँ से जो है वो बहुत ही प्यारा सा आपका फ्रिल आए, ठीक है। गुलाई के हिस्सों में आपने चुनटें ज़्यादा कर देनी होती हैं। ये देखें तमाम योक के पीस में हमने ये इसी तरह अटैच कर लेनी है। ये देखें बड़ा हुआ जो फ्रिल है वो हम कटिंग कर देंगे। अब यहाँ पर जो घेर है हमने उसमें चुनटें डाली हैं, बहुत ही हल्की हल्की चुनट डाल रहे हैं हम। दोनों घेर के जो पीसेस हैं उनमें हमने एक एक इंच छोड़ के कपड़ा फिर चुनट डाल देनी है, ताकि वो जो एक एक इंच छोड़ा है वो सिलाई में आ जाए। सिलाई में जब चुनटें आ जाती हैं ना तो वो बहुत ही बुरी लगती हैं, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा कपड़ा आप छोड़ के फिर जो है वो चुनट डाल लें। अब यहाँ पर बैक के पीस को हमने कोई भी इस पर इतना काम नहीं करना, तो इस वजह से मैं बैक का पीस जो है वो योक का और जो घेर का है वो जोड़ के साइड पे रख लूँगी। बाकी का काम हम फिर बाद में करेंगे। तो ये पूरा पूरा आया है मेरा, अगर कम ज़्यादा हो तो आप एक आध चुनट उधेड़ सकती हैं। ये देखें बैक का पीस हमने रेडी बिल्कुल कर लिया है। अब यहाँ पर देखें ये जो हमने फ्रंट का गुलाई वाली योक तैयार की है इसको बहुत एहतियात से हमने रखना है और सेट करना है, ठीक है। और यू एच यू की मदद से मैं इसके किनारे हल्के हल्के जोड़ रही हूँ ताकि जब हम सिलाई लगाएं तो हमें मुश्किल ना आए। तो जो बढ़ता हुआ पीस है वो ऊपर की तरफ बढ़ा देना है, ठीक है। ये देखें ऐसे अच्छे से तमाम किनारे मैंने यू एच यू की मदद से जोड़ ली हैं। आप पिनअप भी कर सकती हैं। ये देखिए इस तरह से बढ़ता हुआ जो भी फैब्रिक है वो हमने कटिंग कर दिया है। अब यहाँ पर हम इजीली सिलाई लगा सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को विज़िट कर सकते हैं। अब ये देखें फ्रंट की योक भी इसके साथ जुड़ गई है। अब हमें बटन पट्टी बनानी है, तो बटन पट्टी के लिए मैं क्या करूँगी, इस पीस को डबल फोल्ड कर लूँगी और सेंटर से हमने कटिंग कर लेना है। इसमें हमारी जो फ्रिल है वो भी कट जाएगी। ये देखें इस तरह से।
अब यहाँ पे जो है वो एक पट्टी ली है मैंने दो इंच चौड़ी, उसको हम रख के जो है वो स्टिच करेंगे। और उससे पहले जो है वो मैं यहाँ पर अंदाज़े से ही डेढ़ इंच चौड़ी नेक में कटिंग कर रही हूँ। डेढ़ इंच चौड़ी है और डेढ़ इंच ही ये लंबी नेक है। अब यहाँ पर हमने जो पट्टी कटिंग की है उसको हम सिंगल ही जो है वो सिलाई के साथ लगा रहे हैं, ठीक है। डबल पट्टी हम यहाँ पर यूज़ नहीं कर रहे, इसको हम ऊपर की तरफ पलट लेंगे राइट साइड पर। ये दो इंच की पट्टी है तकरीबन, ये अब पौने इंच की तकरीबन ये रह जाएगी, पौने से एक इंच की, ठीक है जी। तो इस तरह ही हमने दूसरी वाली पट्टी को भी स्टिच कर लेना है। ये देखें, ये भी बिल्कुल इसी तरह हमने जो है वो स्टिच कर ली है और फिर हम एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप इसको कर देंगे। बहुत ही आसान तरीका है ये बटन पट्टी का, बगैर चेपी के बगैर बुकरम के ये हमने तैयार की है। अब यहाँ पर दोनों पीसेस को हम ओवरलैप कर लेंगे एक दूसरे के ऊपर और जहाँ तक हमारा फ्रिल का जोड़ है वहाँ तक हमने इसको स्टिच कर लेना है, ठीक है। ये देखें फ्रंट साइड फ्रंट साइड भी जो है हमारी वो भी तकरीबन रेडी है, इसको हमने घेर के साथ जोड़ लेना है। ये देखें अब यहाँ पर ये छोटे छोटे जो है वो मैं पीसेस ले रही हूँ और इसको मैं इस तरह से डबल फोल्ड करके तो हमने यहाँ पर बेल्ट के लिए छोटे छोटे ये जो है वो टुकड़ियाँ रेडी करनी है। और यहाँ पर ये मैं बैक साइड पर जो है वो सेंटर में इस तरह से इसको स्टिच कर रही हूँ। दो तीन स्टिच आपने दे देने हैं और तकरीबन डेढ़ इंच लंबा ये बेल्ट के लिए हमने लगा देना है पीस। पीछे मैं जो है बैक साइड पर तीन लगा रही हूँ और फ्रंट साइड पर भी हमने इसको इसी तरह स्टिच करना है, जिसके अंदर से हमने बेल्ट को गुजारना है। अब यहाँ पर मैं तीरे जो है वो जॉइंट कर रही हूँ इसके। यहाँ पर हमने जो स्लीव्स अपने रेडी किए हैं उनको हम रख कर स्टिच करना शुरू करेंगे और यहाँ भी चुनट कम ज़्यादा हम जो है वो कर सकते हैं। ये तकरीबन मेरे पास सवा मीटर फैब्रिक था तो इसमें मैंने ये फ़्रॉक भी बनाया है और इसके साथ ट्राउज़र का फैब्रिक भी है, ठीक है, इसी के अंदर। अब यहाँ पर ये देखें फ्रिल जो हमने तैयार की थी एक इंच चौड़ी, ये नोक हम बनाएंगे पहले कपड़े से और फिर इसको जो है फ्रिल को लगाना शुरू करेंगे।
ये देखें, जहाँ जहाँ गुलाई आ रही है वहाँ वहाँ मैं फ्रिल को थोड़ा गहरा कर रही हूँ, इससे जो है फ्रिल में हमारी खिंचाव नहीं आता, ठीक है। ये देखें, तो इस वाले एंड पर आकर भी आपने जो है वो कपड़े को ऊपर की तरफ ले जाना है फुल, और यहाँ पर भी हमने नोक बना देनी है, ठीक है। अब यहाँ पर एक जो है वो उरेब पट्टी ले रही हूँ मैं, उसकी एक साइड मैंने जो है वो पहले ही सिलाई से कवर कर ली है और इसको मैं इस तरह से जो हमने सिलाई लगाई है उसी के ऊपर रख कर दोबारा लगा रही हूँ ताकि हमारी ये फिनिशिंग के साथ नेक पर फ्रिल लग जाए, ठीक है। ये देखें, नीचे की तरफ फोल्ड कर दिया, इसको मैं अब इजीली तुरपाई करूँगी, ठीक है। सिलाई मैं नहीं लगाऊंगी, तुरपाई करूँगी। उसके बाद यहाँ पर ये बेल्ट मैंने रेडी कर लिया था इजीली जो है वो, ये इसकी मैं लेंथ आपको बता देती हूँ। ये बेल्ट इजीली तैयार हो जाता है, थर्टी टू इंचेस इसकी जो है वो लंबाई है और कॉर्नर्स मैंने पहले ही बना लिए थे। तो ऑलमोस्ट तकरीबन तमाम जो है वो मैंने सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली थी और यहाँ पर हमने जो है वो तुरपाई भी कर ली है और बेल्ट को अब हम यहाँ से गुजारेंगे। आगे जो है दो लगाई हुई हैं इस तरह की हुक्स मैंने और पीछे तीन लगाई हुई हैं, ठीक है। ये देखें इस तरह से। तो ये है फ़्रॉक की कंप्लीट लुक। मैंने घेर भी नीचे से मोड़ लिया था और बटन है मेरे पास, वो मैं यहाँ पर लगा दूँगी और उसके नीचे टिच बटन हम लगा देंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये डिज़ाइन बहुत ही पसंद आया होगा। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा किसी भी कलर पे। तो यहाँ पर ये बटन्स जो हैं वो मैं तीन लगा लूँगी, ये फैब्रिक के बटन हैं और ये इसकी फ़ाइनल लुक है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको फ़्रॉक कैसा लगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।